ब्रिटेन में रहने वाले काले, एशियाई और अन्य नस्लीय अल्पसंख्यक कोरोना वायरस के कारण बीते कुछ महीनों से भारी तनाव और बेचैनी का सामना कर रहे हैं। लेकिन अब टीकाकरण शुरू होने के बाद से कई लोगों ने राहत की सांस ली है। हालांकि कुछ अभी भी डरे हुए हैं।
I'm not against.
मुझे लोगों के टीका लगवाने से कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन सबका अपना एक नजरिया होता है। मुझे भगवान ने अब तक बचाए रखा है। मैं भगवान की सुरक्षा में हूँ। मुझे कभी कोई बीमारी नहीं होगी।
I will take the vaccine because there's no problem and there's no consequence. I will take it and protect my family.
हो सकता है इसमें ट्रैकिंग चिप हो, इसी वजह से मैं टीका नहीं लगवाऊँगा।
ये कहाँ सुना कि चिप हो सकती है?
व्हाट्सएप वगैरह से।
टीके में कोई चिप नहीं है। ब्रितानी सरकार ने लोगों से कहा है कि वो अफवाहों और कॉन्स्पिरेसी थ्योरी से बच कर रहें।
मैंने अपने दोनों बेटों को भी देखा है। लोग व्हाट्सएप पर ऐसे वीडियो और मैसेज भेजते हैं। अगर आपको नहीं पता कि ये मैसेज कहाँ से आ रहे हैं तो बहुत संभावना है कि ये गलत हों। टीके को एक उन्नत वैज्ञानिक प्रणाली से तैयार किया गया है और इसलिए मैं लोगों से सही जानकारी हासिल करने, इसे पढ़ने और फिर अपना मन बनाने की अपील करूंगा।
शोधकर्ताओं का कहना है कि इन समुदायों में मृत्यु दर ज्यादा होने और फिर क्लिनिकल ट्रायल में इन समुदायों से कम वॉलंटियर आने से भी वैक्सीन को लेकर होने वाली हिचक को समझा जा सकता है। वैज्ञानिक जोर देते हैं कि महामारी को खत्म करने के लिए टीका लगवाना सबसे सुरक्षित तरीका है।